हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का BE THE MASTER में। मैं हूं जय और आज मैं आपको आसूस के Z690 board के बारे में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। ठीक है, तो आ, आ, मैंने ये नोटिस किया है कि आसूस का जो 690 MOTHERBOARD है, उस MOTHERBOARD के अंदर यहाँ पे जो कैपेसिटर आता है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कैपेसिटर, ये आ, कुछ बोर्ड में रिवर्स में लगा हुआ है। ठीक है, तो उसी के रिलेटेड आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस MOTHERBOARD के अंदर यहाँ पे कैपेसिटर एक लगा हुआ है। ठीक है, कैपेसिटर क्या होता है वो मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। तो कैपेसिटर कुछ इस तरह के होते हैं, आप देख सकते हैं। ठीक है, कैपेसिटर में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे यहाँ पे एक मार्किंग किया हुआ है, आप देख सकते हैं। ठीक है, ये पोल, इस मार्किंग की मदद से हम देख सकते हैं इसकी पोलारिटी, ठीक है, कि कौन सा साइड पॉजिटिव है और कौन सा साइड नेगेटिव है। तो आसूस का जो Z six nine zero motherboard है, ये वाला, इस MOTHERBOARD में एक मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट रह गया है कि अगर आप ये बोर्ड परचेस करते हो तो कुछ बोर्ड में आपको ये कैपेसिटर सही लगा हुआ दिखेगा और कुछ बोर्ड में रिवर्स लगा हुआ दिखेगा। कैसे, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये आ, देख लीजिए, अगर आप बोर्ड परचेस कर रहे हो Z six nine zero और उसमें कैपेसिटर अगर इस तरह से लगा हुआ है, ठीक है, तो ये आ, सही तरह से लगा हुआ है, ठीक है, तो आप इस बोर्ड को परचेस कर सकते हैं। लेकिन अगर कैपेसिटर इस तरह से लगा हुआ है रिवर्स में यहाँ पे ऊपर, तो आप इस बोर्ड को परचेस मत कीजिए, क्योंकि शॉर्ट टाइम में ही ये बोर्ड आपका ख़राब हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि अगर आप किसी भी बोर्ड में कैपेसिटर रिवर्स लगा दो तो क्या होगा, ये धीरे धीरे लीकेज होना स्टार्ट कर देगा और एक टाइम ऐसा आएगा कि ये फेल हो जाएगा, या फिर ये जहाँ पे पावर दे रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये वाला कैपेसिटर है, ये रैम सेक्शन के साथ कनेक्टेड है। ठीक है, तो अगर आप इस तरह से रिवर्स कैपेसिटर लगा हुआ ये बोर्ड लेंगे तो हो सकता है कि आपके रैम सेक्शन के मॉसफेट फेल हो जाए या फिर आपका रैम भी ख़राब हो सकता है। ठीक है, तो आप जब भी Z590 board लें तब आप ये चीज़ एक बार चेक कर लें कि रैम के ऊपर एग्जैक्टली लगा हुआ ये जो कैपेसिटर है यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये वाला कैपेसिटर यहाँ पे, ये कैपेसिटर का जो पोलारिटी है वो सही से लगा होना चाहिए, मतलब कि ये गलत पोलारिटी है, आप देख सकते हैं अगर इस तरह से लगा है तो। लेकिन अगर इस तरह से, एक मिनट, अगर इस तरह से लगा है तो ये एकदम सही है, ठीक है। और एक बात ये भी ध्यान रखें कि अगर गलती से आपने ये बोर्ड ले भी लिया है तो आप सर्विस सेंटर पे जाके इसको चेंज करने की रिक्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर आप खुद से इस बोर्ड प्रॉब्लम को सॉल्व करने जाएंगे तो आपका वारंटी वॉइड हो जाएगा। तो आप सर्विस सेंटर पे जाइए और इनको उनको इन्फॉर्म कीजिए कि भाई इसमें पोलारिटी रिवर्स लगी हुई है और ये बेड बोर्ड बहुत ही जल्दी ख़राब हो सकता है, ठीक है। तो जो भी लोग ये बोर्ड परचेस करना चाहते हैं, क्योंकि ये बहुत ही बढ़िया वाला हाई एंड बोर्ड है, ठीक है, तो जो कोई भी लोग इस बोर्ड को परचेस करने की सोच रहे हैं उनको ये चीज़ एक ध्यान में रखनी होगी कि यहाँ पे ये कैपेसिटर कहीं रिवर्स में तो नहीं लगा है, ठीक है। जनरली आपको किसी भी कंपनी के बोर्ड में इतना बड़ा डिफेक्ट नहीं देखने मिलेगा। वैसे तो ये बहुत ही छोटा सा डिफेक्ट है, जब एस एम डी प्लस हो रहा हो तब शायद, सॉरी फ्रेंड्स एक कॉल आ गया था। तो आपको ये बोर्ड परचेस करने से पहले यहाँ पे ये चीज़ खास नोटिस करनी है कि यहाँ पे लगा हुआ कैपेसिटर सही पोलारिटी में लगा है या नहीं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आप ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। अभी दस बज चुके हैं, तो अगर पॉसिबल हुआ तो आज ही वीडियो को अपलोड कर दूंगा, वरना ये आपको कल तक यूट्यूब में मिल जाएगा। आशा करता हूँ कि इस वीडियो को देख के आपको कुछ सीखने को मिला होगा। And thanks for watching.